आज एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो आई थिंक हम सबके घरों पर बनती है। दिवाली में हमने बहुत सारे स्नैक्स बना लिए हैं, नमकीन भी बना लिया, मीठा बना लिया, मिठाइयाँ बना ली हैं, बट यार अभी ग्यारस आने वाली है। हमारे यहाँ वैसे हम इसे बूढ़ी दिवाली भी कहते हैं, तो उस दिन के लिए भी तो कुछ बनाएंगे खास। तो एग्जैक्टली उसी के लिए Shakkarpare की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। उत्तराखंड तरफ हम इन्हें खजूर कहते हैं, जिसको हम अ, मकर संक्रांति पर भी ज़रूर बनाते हैं। तो ना इसके लिए क्या-क्या चाहिए वो देख लेते हैं। बहुत सिंपल सी रेसिपी है, बल्कि अभी अ, छठ पर्व आने वाला है, महापर्व जिसे कहा जाता है, तो उसमें ठेकुआ जो बनता है ये बस उसी तरीके का ही आइटम है। इनफैक्ट वो शेप नहीं है, बाकी सारी चीज़ें सिमिलर हैं। नाउ क्या करना है, दो कटोरी आटा मैंने यहाँ पर लिया है। दो कटोरी आटा में जितना आटा उतना चीनी का रेशो रखते हुए मैंने चीनी ऐड करी है। चीनी आप कम ज़्यादा अपनी लाइकिंग के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। फ्लेवर्स इसमें हम ऐड कर रहे हैं। इसमें सौंफ का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, तो हल्का हल्का बेलन से क्रश किया है मैंने सौंफ को, वो इसमें ऐड किया है। और एक चम्मच जितना मैं ये Elaichi Powder भी इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये दो बहुत ही टेस्टी इसमें फ्लेवर्स लगते हैं। ना इसके साथ में मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ ऑयल मोयन के लिए। अब आपकी चॉइस है, अगर आपको घी ऐड करना है या ऑयल ऐड करना है तो आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पर मोयन ऐड किया है इसमें। अ, वैसे सजेशन ये होगा कि घी अगर आप यूज़ कर रहे हैं, घी के साथ थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा ऑयल भी आप ज़रूर मिक्स करिए, उससे बहुत अच्छा, अ, जो टेक्सचर होता है और जो सॉफ्टनेस होती है ना वो बहुत अच्छी आती है। ना एक बार पहले ड्राई इसको मिक्स करेंगे, उसके बाद हल्के हल्के हाथों से ऑयल डालने के बाद, मतलब मोयन डालने के बाद में ये पूरा इस तरीके से मिक्स करेंगे और उसको फॉर्म करने की कोशिश करेंगे। अगर बॉल सा बन रहा है दैट मीन्स ये मोयन हमारा जो है ये परफेक्ट है, हमें और मोयन की ज़रूरत नहीं है। अगर वो नहीं बन रहा है तो थोड़ा सा आप उसमें घी या तेल और ऐड कर दीजिए। नाउ इसके साथ में, अच्छा ये मोयन मैं वो यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर ऑयल जो है, जो इतने टाइम से हम स्नैक्स बना रहे थे, ऑयल को बार बार रीहीट करना is not a good thing. तो बस उसी चीज़ को बचाने के लिए यहाँ पर मैंने वो वाला, अ, ऑयल यूज़ किया है कि उसे हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक मीडियम, अ, आटा हम रेडी कर लेंगे। बहुत सॉफ्ट भी नहीं, बहुत हार्ड भी नहीं, तो ऐसा आटा रेडी करके उसको हम फिर रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे कुछ पंद्रह मिनट के आसपास। रेस्ट होने के बाद में उसे बेल लेंगे और जो भी डिज़ायर्ड आपका शेप है उसमें उसको, अ, कट कर लेंगे। नाउ यहाँ पर जैसा मैंने कहा कि तीन शेप में हम इसे कट कर रहे हैं। एक तो हम राउंड वाला शेप बना रहे हैं, तो किसी भी बॉटल का कैप जो होगा वो आप ले सकते हो, या किसी भी आपके डब्बे का कंटेनर का कैप हो वो आप ले लो और उसको कट कर लो। अच्छा, दूसरा टिप यहाँ पर यह है कि जब आप इसे बेलोगे तो बेलते टाइम ना इसको हमें बहुत पतला नहीं करना है और एकदम एक्सट्रीम मोटा भी नहीं करना है, थोड़ा सा थिक ये होना चाहिए। तो जब वो पूरा हम उसको डीप फ्राई करते हैं, स्लो पर पूरी ये इसकी कुकिंग होती है, frying पूरा स्लो पर हम करते हैं, उतने सुंदर उसके लेयर्स बनते हैं, बहुत अच्छा लगता है वो खाने में और इतने खस्ता होते हैं। मैंने एक काजू का शेप भी दिया है, तो बॉटल की हेल्प से वो शेप आप दे सकते हो, बॉटल के कैप की हेल्प से अगेन। ना ये शेप मैंने जब नमक पारे बनाए थे दो तरीके के, दो फ्लेवर्स वाले, तब भी मैंने शे-, शेयर किया था और तब भी बताया था कि किस तरीके से इसको बनाना है। अभी भी आप देखोगे। और एक जो ट्रेडिशनल हमारा खजूर का शेप होता है, मतलब जो डायमंड वाला शेप होता है, वो तो हम देंगे, जैसे कतली बनती है वो वाला।
बस सिंपली इसको कर लो। इसमें थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है हमें, इसकी frying में बहुत टाइम लगता है एक्चुअली, क्योंकि पूरा सिम पर करना है, बिल्कुल भी तेज़ मत करना आप फ्लेम, पूरा स्लो कुकिंग होती है और जब स्लो कुकिंग होती है तभी वो टेस्ट जो है उसका एनहांस होता है, क्योंकि थोड़ा सा थिक हम बनाते हैं, अंदर तक वो कुक होना चाहिए, इसलिए बिल्कुल भी तेज़ फ्लेम पर इसे हमें कुक नहीं करना है, सारा काम स्लो फ्लेम पर ही होगा। एंड that's it. उसके बाद जब गरम गरम हो उसको छोड़ दीजिए, अच्छे से रेस्ट हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, उसके बाद इसको खाइए और क्या मज़ा आएगा, बहुत अच्छा। तो ये जो हमारा पूरा दिवाली सीरीज़ है इसको हम एंड करते हैं इस रेसिपी के साथ में। बाकी रेसिपीज़ आती रहेंगी, तो मेक श्योर कि वीडियो पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना एंड बाकी की videos और बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करना ये इंग्रेडिएंट लिस्ट के लिए, और सारी ही playlist वहाँ पर मिल जाएगी हम इस चैनल पर क्या-क्या करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताना इस दिवाली पर सबसे फेवरेट स्नैक आपने अपने घर पर क्या बनाया, और अगर रेसिपी शेयर कर सकें तो बहुत अच्छी बात है, हम भी उसे रेप्लिकेट करेंगे। Thank you so much for watching, take care, bye bye.